हमारी मैन ग्यारेक्टर फैमिली के साथ एक नई सीटे में मूव होती है वहाब जब अपने घर का कंस्ट्रक्शन कर रहे थी तो भी कंस्ट्रक्शन वरकर के साथ उसका अफेर हो जाता है इस सब के बीचे कुछ रास चिपे थे कैसी सबसे वो बच पाएगी कि हम आज के हमारी अगर आपको विडियो चलता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर देजेगा बिना किस देरी के एक्समेशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारी मेन क्यारेक्टर सीमोन को अरेस्ट होता देख सकते हैं अब ऐसा क्या हुआ था यह हमें एक फ सिमोन ने अपनी मदर से जादा रिलेशन्शिप नहीं रखी थी क्योंकि उसकी मदर जब वो छोटी थी तब भी उसे छोड़ कर चली गई थी किसी और के साथ अफेर की वज़े से एक अलगी कंट्री में जाकर वो रह रही थी सिमोन ने हमेशा अपनी मदर को हेट किया था तो इस वज़े से कभी उसके घर वर गई भी नहीं थी इगर जब वो देखती है तो इसके हलत बहुत ही खराब थी एरिक ने कहा कि हम पूरे घर को रिन्यू कर लेंगे कुछ भी प्रॉलम ने आएगा शाम में सिमोन बच्चों को नहिलाना चादे थी और बहुत ही खराब पानी आ रहा था वो सप्लाइ स्टोर पर जाती है पर उसे वहां कि उतनी जादा लैंग्वेज आती नहीं जो फ्रेंज थी सिमोन डज जानती थी घर बर बहुत सारे काम करने के लिए उसे वरकर की जरूरत थी तो उस आदमी ने सजिस्ट किया कि तुम्हारे पास येलो पे जिसका नाम है माईकल उसके पास अजाता है वो उसके बहुत करीब आगर गया था कि ये ब्रैंड अच्छा नहीं है दूसरा ब्रैंड यूज करो माईकल के जाने के बाद सीमोन ने बच्चों को देखा उसकी बेटी उसे मिल ने रही थी वो बहुत ज़दा डर जाती है हर बाहर आने पर उसे बुरे बुरे ख्याल आने लग गया है कभी एक आदमे उसके बेटी को लेकर बाहर आ जाता है इसका नाम था पिटर और यह भी डच्छ लैंग्वेज जानता था सिमोन उससे कुछ भी बात ना करते हुए वहाँ से चली जाती है वह घर बर आई तो एरिक ने पानी का काम कर दिया था अवे भी कोल्ड शावर आ रहा था यह थोड़ी थोड़ी जीजे करके सब कुछ मैनेज कर रहे थे एक दिन सिमोन अपने बच्छों को नए स्कूल में ले पड़ेगी बच्चे खेलने लग जाए थे जरा शोर हुआ तो वेट्रेस ने कहा तुम्हें अपने बच्चों को कंट्रोल करना चाहिए यहां के लोग इनके आने से ज्यादा हैपी नहीं थे सिमोन की बेटी गाइब हो जानी पर जिस आदमी ने उसे ढूनना था वही आद पीटर को पता चला कि इन्हें वर्कर्स की जरूवत है पीटर कहता है कि मैं खुद एक कॉंट्रक्टर हो अब तुम्हें किसी भी चीज को लेकर वरी करने की जरूवत नहीं है अगली दिन उनका घर देखने के लिया और सारी चीज़ों को लेकर प्लान करता है वो देखता ह के वज़े से सीमोन और एरिक जरा रिलाक्स होए थे सीमोन अपनी मदर का पुराना टेबल घर से बाहर निकाल रही थी उनीचे की रहा तो मदर की कुछ पुरानी चीज़े उसे मिल जाती है सब कुछ मुविन करते हैं कंस्ट्रक्शन वर्कर में से एक वर्कर ने उसे प्लेस के लिए लगड़े तोड़ने में सीमोन को जरा तकलिफ हो रही थी माइकल उसके पास आया और कहता है कि मैं तुम्हें दिखाता हूँ उसके करीब किया सिमोन के हाथ अपने हाथों में लिया उसके बाद उसे सिखाता है यह दोनों बहुत करीब आ गये थैं इस तरह उसकी मदर ने उसकी बच्पन की हैंड राइटिंग, नोट्स, इस सब कुछ समाल कर रखी थी यो भी रियलाइस करती है, शायद उसकी मदर भी उससे बहुत प्यार कर दी थी राप में सिमोन ने एरिक से कहा कि शायद हमारे बेटे को कोई बुली कर रहा है एरिक कहता है कि यह तो सब चलता ही रहता है, उन्हें स्कुल में ज़रा कमफर्टेबल होने के लिए एक साल तो लगी जाएगा ज़्यादा वरी मत करो, हम पहले सेटल हो जाते है एरिक पहले वे बहुत ज़्यादा काम करता था और कंस्टक्शन में अब बीजी हो चुका है यहाँ पर आने के बाद सिमोन चाहते थी कि एरिक अपने फैमिली को टाइम दिया, पर यह वो कर नहीं रहा था रात में दोनों मिलकर पीटर के साथ हैंगाउट कर रहे थे उसे 200,000 डॉलर्स मिले, सिमोन कोई बाद अच्छे नहीं लगती, अगली सुभा हो खाना बनाने का ट्राय कर रही थी कंस्ट्रक्शन में सारे पैसे सिमोन के इक खर्च हो रहे थे और उस जादा कुछ भी सवाल नहीं पूचती एरिक और पिटर मिल कर खर के रिणोशन में चेंजिस करने लग गया, जो इनका प्लान भी नहीं था शाम में सिमोन लगड़ा लेकर जा रही थी, तो उसके पीचे बीचे माइकल आता है उसने काहा कि मैं तुम्हें हेल्प करता हूँ जब दोनों अकेले थे तो उसे टेच करने लग गया, इसके बाद तो चला जाता है इस सबसे सिमोन बहुत ही ज़ादा डर गई थी, उसका कुकिंग पर ध्यान नहीं था तो सब कुछ चल जाता है माइकल न उसे अंकरेज करने के लिए वही सब खा लिया एक विगेंड बर सिमोन एरिक के साथ टाइम स्पेंट करना चाहती थी पर एरिक भी काम कर रहा था इस बात को लेकर इनमें थोड़ा सा जगडा होता है तो एरिक ने कहा कि हम सब मिलकर टाउन में चलते हैं ये टाउन में गए पर एरिक की मीटिंग पीटर के साथ थी तो वो भी उनके साथ आता है इन्हें गवेर्मेंट ओफिचल बे मिला उन्हेंने कहा ये तुमारा घर पीटर के हाथों में एकदम सही सलाम आते हैं अगले में पीटर सिमोन के साथ बात करता है उसने कहा कि अब तुमारे घर का इन्हेशन चल रहा है इसी के साथ साथ तुमारी जो लैंड है वहावर हमें घर बानने चाहिए अगर हमने इस काम को अभी स्टॉप कर दिया तो किसी के लिए भी सही नहीं होगा ये इंडारेक्ली धंगी की तरह ही था मुवे में प्रिवियसली हमने देखा था कि स्कूल के बाहर एक मदर रो रही थी वो सिमोन के पास है और उसने कहा कि पिटर के साथ कोई भी रिलेशनशिप मत रखना पिटर के जोबे ब्लान थे इसे लेकर सिमोन एरिक के साथ बात कर दिया उसने बुझा कि यह सब चैल कहा रहा है एरिक कहता है कि हम इसके बार में बाद में बात करेंगे अगले दिन सीटी में जाकर कंस्ट्रक्शन का कोई सामान लाना था एरिक ज़रा बीजी था तो सिमोन से कहता है कि तुम माइकल के साथ जाकर वो सब लेकर आओ सिमोन पहले तुज़रा कदरा थी है उसके बाद उसके साथ चली गए इनका सबला शॉप बन था तो माइकल सिमोन का एक ब्यूटिफल सी जगा पर लेकर आता है लेक के पास कैफे में हैंग आउट करते है माइकल ने का कि आजकल तुम क्या चाहती हो सिमोन कहती कि मेरे बच्चे हैपी रहे सिर्फ मैं यही चाहती हो माइकल ने का कि यह भी तुम अपनी फैमिली के लिए चाहती हो तुम खुद के लिए क्या चाहती हो इसके बाद उसके करीब आकर उसे किस कर लेता है रात में सिमोन माइकल के बारे में सोच रही थी उन बंगलोज को लेकर सिमोन फिर से एरिक से बात करने की कोशिश करती है पर एरिक उसे डाल देता है एक दिन अचानक से एरिक को मेसेज आया कि उसकी मदर को स्ट्रोक आ चुका है उसे कुछ दिनों के लिए वहाँ पर जाना पड़ेगा यहाँ पर कंस्ट्रक्शन और बच्चों की स्कूल की वज़े से रिस्पोंसिबिलीटी बढ़ चुकी थी तो सिमौन अकेली यह सब से कंस्ट्रक्शन वरकार्स में माइकल को देखती है और उसे भी बहुत अच्छा लगा था एक राज सिमौन की सिस्टर बच्चों को कहानी सुना रही थी और सिमौन शावर ले रही थी शावर ले तो माइकल उसके पास पहुच जाता है माइकल ने कहा कि तुम इतने काम था यह निकल रही थी तो माइकल इनके पास आता है वह सिमौन से घर सकता है हमें कुछ सप्लाइज लेने nak आ हैसके शावर में सोचति9 वह थी ले एक रात वो शावर ले रही थी थी तो अ लगता हे कि शायद हो माइकल है तो आवाज को उसने फॉलो किया तो वहाँ पर पिटर था पिटर कहता है कि एरिक ने मुझे घर पर नज़र रखने के लिए कहा हुआ था मेरे घर पर पार्टी है तो तुम भी आ जाना नेक्से अम देखते हैं कि काम करत वक भी माइकल सिमोन के पास आजाता है माइकल के फ्रेंड ने बात नोटीस कर ली थैंए एक दिन सिमोन ने नोटीस कया कि माइकल के पैर पर चोट है माइकल कहता है कि जब मैं 6 साल का था तब हमारे घर पर आग लगी थी इसी आग में उसके मदर की डेथ होके उसे चोट आई थी कुछ दिन बीट गए और एरिक वापस आ गया अब जब सिमोन की सिस्टा जा रही थी तो उसने कहा कि मैं अंदी नहीं हो तुमारे और माइकल की बीच में जो भी चल रहा है इसके बारे में मुझे पता है अगर ऐसा ही चलता रहा तो तुमारे हस्बंड को भी पता चलने में कोई भी टाइम नहीं लगेगा इस बात से सिमोन डर गए थी अपनी फैमिली को लूज नहीं करना चाहती थी उसने माइकल से गा अब हमें इस सब स्टॉप करना पड़ेगा फिर से मेरे घर पर काम करने के लिए मत आना एरिक बच्चों से जब बात कर रहा था तो डॉटर गए थी है कि राग में बहुत ज़्यादा डर कही थी एरिक कहता है कि मदर कहा थी डॉटर ने कहा कि मदर माइकल के साथ शावर में थी सिमोन कहती कि हम नल फिक्स कर रहे थे एरिक कोई बात ज़रा वियर लगती है अगली दिन माइकल फिर से सिमोन के घर पर काम करने लग था सिमोन बुच्छती कि तुम्हें यहां कर क्या रहे हो माइकल कहता है कि यह सब कॉंट्रैक्टर पर होता है मेरे उपर खुछ भी नहीं है निक सिन मेरे सब जब डिनर कर रहे था तो Peter Simon से कहता है अब हमें houses का काम करना start कर देना चाहिए वो से सब land देंगे सब profit वो share करने वाले थे पर Simon को आइड़ा अच्छा नहीं लगता वो Peter पर उतना ज़दा trust नहीं करते उसे अभी decision लेना था तो Simon इसके लिए strictly मना कर देती है यह बात Eric को अच्छी नहीं लगती और Simon से उसने बात किये Simon ने कहा कि हमें यह सब करने की जरूरत नहीं है वैसे भी तुमने कहा था कि family के साथ तुम्हें time spent करना है और तुम्हें यह सब काम नहीं कर सकते है Eric ने कहा कि मैं सब कुछ हमारी family के लिए करता हूँ काम बे में उसी की वज़े से करता था तुम्हारा हम सब पर तो ध्यान भी नहीं होता इस बात की वज़े से Simon को बहुत ही बुरा लगा Michael के साथ affair करने की वज़े से उसे kill भी थे इस सब को लेकर वो Eric को sorry कहती है और इसके बाद कुछ time घुजर चुका था एक दिन अजानक से Simon को nauseous लगने लग जाता है उसने test की तो उसे पता चला कि वो pregnant है यह बच्छा Michael का था इसे वो रख नहीं सकती तो डॉक्टर के पास जाती है डॉक्टर कहती है कि तुम्हारी country में कुछ भी चलता होगा पर इस country में हम abortion नहीं करवाते एक दिन पिटर ने फिर से Simon से बात कि पूछा कि क्या हम बंगलोज नहीं बनवाने वाले सिमोन इसके लिए मना करे थी तो पिटर ने अपने mobile में Michael और सिमोन की फोटोस दिखा है इस साफ साफ सिमोन के अफेर का प्रूफ था उसे कहता है कि एरिक एक बहुत यह अच्छा आदमी है उसी यह सब नहीं पता चलना चाहिए इस ब्लैक मेल की वाज़े से सिमोन कंस्ट्रक्शन के लिए मान जाती है सबने मिलकर फिर सेलिबरेशन किया एक राद पिटर के हाँ पर एक बहुत बड़ी पार्टी थी पार्टी में सिमोन पिटर का घर देखती है तो वहाँ और माइकल की तस्वीर लगाई हुए थी उसे पता चला कि पिटर माइकल का स्टेप डैड है उसने फिगर आउट कर लिया कि पिटर और माइकल ने मिलकर एप्लान बनाए था मूवी के फर्स में हमने एक मदर को स्कूल के बाहर रोते हुए देखा था वो सिमोन के पास आती है उसने कहा कि तुम्हें क्या लगा था कि तुम स्पेशल हो यही जिस माइकल और पिटर ने मिलकर उसी के साथ भी की थे पार्टे में सिमोन माइकल से टक रहे और डिस्टब होकर वहाँ से भागने लगके माइकल भी उसकी पीछे बीचा आता है प्रिग्नेंट हो चुकी हो यह सब चीजे पीटर सुन लेता है अगली दिन पीटर ने सिमोन को कॉल कर गर कहा यह तो मैं गलत फ़हमी हुए प्लीज माइकल के बीटों को मद गिराना सिमोन घर पर आये तो पीटर उसे मिलने के लिए आया हुआ था वो डर कर सब को जब Eric को बताना चाहते थी और Peter उसे रोकनी की कोशिश करता है Eric ने इसब सुन लिया तो Peter ही Eric को सब को समझा लेता है यहाँ और Michael भी पहुत चुका था Peter ने Simon से कहा कि अब हम family है तुम्हारे bed में मेरा grandchild है एक hacker जब वो जाने रखता है तो Simon बहुत ही ज़ादा चेड़ जाती है उसने उसे जोर से पुछ किया तो एक X उसके सर पर लगकर वही पर Peter की डेथ हो जाती है यहाँ और Michael भी था तो सब मिलकर इसे cover up करने का decide करते है body लेकर ही Peter के घर पर आय और वही पर उसे चुपा देते है घर के बाहर Michael के friend नहीं देख लिया इस incident के बाद Simon और Eric बात नहीं कर रहे थे एक दिन Simon को arrest करने के लिए पुलिस पोच जाते है उन्हें ने कहाँ कि हमारे बास तुमारे किलाफ सबुत है जेल में जहाबर Simon को रखा था उसी की neighbor में Michael भी था माइकल ने कहा कि बुलिस को कुछ भी मत बताना मैं सब कुछ देख लूँगा अगली दिन Simon को छोड़ दिया जाता है माइकल ने confess किया था कि सब कुछ उसने किया है वो से बचाता था कि Simon उसकी बेटे का abortion ना करे इस सब से Simon बच गई थी उसे अपनी family फिर से वापस मिल जाती है इसी के साथ आज का वीडियों हम खतम करते है अगर आपका explanation चलागा तो प्लीज इसे like और comment जरूर कर दीजएगा मैं बहुत सारी movies लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को subscribe कर दीजए और bell notification icon दोनर मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमूँ के साथ तब तक के लिए thank you और आप हमने आपका ख्याल रखिया